Hello friends, welcome to my channel. Friends आज हम सीखेंगे मूली के पराठे बनाना कुछ अलग तरीके से, डिफरेंट तरीके से। तो चलिए आज बनाते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन की घंटी है उसको प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे कि हमारा नेक्स्ट वीडियो आपको तुरंत प्राप्त हो सके। तो फ्रेंड देखिए, एक हम प्लेट ले लेते हैं और देखिए मूली जो है ना, इसको आप धो करके ऐसे छील लीजिएगा, छीलनी से या चाकू से आप चाहे रफ कर सकते हैं, लेकिन हम हल्के हाथों से इसका जो है ये छिलका हम निकाल लेंगे। तो इस तरीके से आपके पास जितने भी मूली हैं इनको आप ऐसे छील लीजिए। हमने 250 ग्राम मूली लिया है। तो देखिए हमने ये मूली छील लिया है और छीलने के बाद हम इसको अब क्या करेंगे, ग्रेट करेंगे। तो आप कोई ग्रेट ले लीजिए, उससे आप सारे मूली को ग्रेट कर लीजिए। तो फ्रेंड देखिए हमने सारे मूली को ग्रेट कर लिया है। अब इसके बाद क्या करना है, जो हमने मूली की पत्तियां हैं ना, तो उसके मोटे वाले भाग को निकाल देना है और पतले जो हम पत्तियों का भाग है उसे हम एक बंच बनाएंगे और ये बारीक बारीक हम इसको पत्तियों को कट कर लेंगे। देखिए इसमें जो है हम पत्तियों का भी उपयोग ला रहे हैं, तो पत्तियों को बारीक हम कट लेंगे, कर लेंगे और कट करने के बाद इसे हम मूली में डाल देंगे। तो देखिए हमारी पत्तियां, ऐसा होता है कि मूली हमने कट कर लिया और पत्तियों को हम फेंक देते हैं या सब्जी वगैरह बनाते हैं। तो इसमें हम आज आपको बता रहे हैं कि मूली के साथ आप पत्तियों का भी इसमें उपयोग करें। तो हमने ये बारीक अदरक कटा हुआ लिया, हरी मिर्च लिया है, लहसुन लिया है, हरा धनिया लिया है। तो फ्रेंड देखिए हमने हाई फ्लेम पर कढ़ाई को रख दिया है। हमने दो बड़े चम्मच ऑयल डाल दिया है सरसों का, आप जो भी कुकिंग ऑयल यूज करते हैं उसे डाल लीजिए। इसके बाद हींग वन पिंच डालेंगे और जो है जीरा आधा चम्मच हम इसमें ऐड करेंगे और इन दोनों को चटक जाने देते हैं। इसके बाद हम लहसुन बारीक कटा हुआ, अदरक और हरी मिर्च को इसमें ऐड करेंगे। तो देखिए हमने ये अदरक डाला और इसके बाद ये हम हरी मिर्च को ऐड करेंगे। इसके बाद हम कटे हुए लहसुन को हम ऐड करेंगे और इन सभी सामग्री को हम एक बार ऐसे चला देंगे और ये हल्का सा केवल पिंक कलर का हो जाए ना, तो इसमें हम अब इसमें मसालों को ऐड करेंगे। तो हमने जो है धनिया एक चम्मच लिया है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा पाउडर, भुना जीरा पाउडर है फ्रेंड्स, इसको ध्यान में रखिएगा। गरम मसाला हमने आधा चम्मच डाला है। आप इसमें से मसाले जो है कम या अधिक कर सकते हैं। हल्दी जो है चौथाई चम्मच हमने ऐड किया है। तो इस तरीके से एक बेस होना चाहिए कि किसी भी सामग्री कितना डालें। तो ये इसमें स्वादानुसार आप नमक को ऐड कर लीजिए और इसे एक बार चला दीजिए। मसाला जो है ऑयल में जल्दी से पक जाता है, जलने का डर रहता है, तो यहाँ मीडियम फ्लेम कर दीजिएगा। और यहाँ पर मूली और पत्ते जो हमने कट करके रखे थे उसको हम डाल देंगे।
अब इसे अच्छी तरीके से हम मिक्स कर देंगे, चला देंगे इसको हम। और इसे चलाने के बाद देखिए इसे हम अच्छी तरीके से हम चला देंगे। और देखिए आँच को आप मीडियम फ्लेम पर ही रखिएगा, हाई फ्लेम पर करेंगे तो आपका ये जल जाएगा। तो इसको हम ढक करके एक से डेढ़ मिनट तक पकाएंगे, जिससे कि थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। तो इसकी जो पराठे हैं बनाने में अच्छे होते हैं, क्योंकि अगल-बगल से ये फटेंगे नहीं अगर कड़क होंगे तो। तो इसको ढक करके हम मीडियम फ्लेम पर एक से डेढ़ मिनट तक हम पका देते हैं। तो देखिए हमारा डेढ़ मिनट हो चुका है और देखिए कितनी ये सॉफ्ट हो चुके हैं। और इसे हम चला देते हैं। और फ्रेंड्स इसमें अब हम डाल देंगे जो हमने बारीक धनिया कटा हुआ रखा था ना, उसे हम पहले नहीं डालते हैं क्योंकि इसे हम बाद में इसमें ऐड करेंगे। हम इसको करेंगे दोस्तों मिक्स। और मिक्स करने के बाद हम देखिए हमारा ये अच्छी तरीके से हो चुका है। हल्का हल्का सा इसमें कच्चापन होगा ना तो वो अच्छा लगता है स्वाद paratha में। तो अब गैस के फ्लेम को बंद करेंगे और इसको हम एक अलग बर्तन में ट्रांसफ़र करेंगे जिससे कि ये ठंडा हो जाए। तो इसे आप किसी प्लेट या बाउल में इसे निकाल दीजिए और ये ठंडा होने के लिए इसे आप रख दीजिए। जब तक ये ठंडा हो रहा है ना तब तक हम इसके आटा को तैयार कर लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स इसे हम साइड में कर देते हैं और आटा तैयार करते हैं इसका। तो यहाँ पर हमने 300 ग्राम आटा लिया है और इसको हम देखिए अब इसको ये गेहूं का आटा हमने लिया है। आप चाहें तो इसमें आधा गेहूं आधा मैदा भी मिक्स कर सकते हैं। वैसे हमने एकदम सिंपल तरीके से जैसे रोटी का आटा लगाते हैं ना उस तरीके से इसको हम गूँथ लेंगे। तो देखिए थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए आप इसका ज़्यादा सख्त आप आटा इसका नहीं लगाइएगा, इसका जो है सॉफ्ट डो रहना चाहिए, जिससे कि जब सॉफ्ट डो रहता है ना तो हमारे पराठे जो है फटते नहीं हैं। तो इसको आप अच्छी तरीके से ऐसे इसका डो तैयार कर लीजिए। और डो तैयार करने के बाद इसको हम ढक करके 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखेंगे। और जब, जब तक हम ये इसको हम रेस्ट के लिए रखेंगे फ्रेंड्स ना, तब तक हम इसका जो है इसके साथ में हम रायता तैयार कर लेते हैं। तो आज इसके साथ में हम आपको प्याज और दही का रायता बताते हैं जब तक हमारा ये तैयार हो रहा है। तो देखिए हमने आधा कप ये दही लिया है और एक प्याज लिया है। तो अब प्याज देखिए इसमें कैसे कट करेंगे, आधा कट कर लेंगे ना, इस तरीके से बारीक बारीक हमें कट कर लेना है। जब हम बारीक कट कर लेंगे इसको हमने लंबे शेप में बारीक कट किया है। अगर आप चाहें ना तो इसे किसी भी शेप में कट कर सकते हैं, लेकिन जब रायते में लंबे शेप में होते हैं या आप ग्रेट करके भी डाल सकते हैं ग्रेटर से, लेकिन उसमें क्या होता है वो ज़्यादा एकदम पतले हो जाते हैं। तो हमने इसको जो है चाकू से अच्छी तरीके से देखिए पतले पतले शेप कट कर लिए हैं। और हमारा दही हमने ये मिक्स करके रखा था। अब इसको इसमें हम क्या करेंगे, प्याज को हम डाल देंगे। तो इसमें देखिए हम प्याज डाल देते हैं, सारे प्याज इसमें है। जब हम डाल देंगे ना तो भुना जीरा और ये लाल मिर्च हमारा भुना हुआ है, इसको कूट कर रखे थे, इसको डाल दिए। ये भुना जीरा आधा चम्मच डाल दिए। अब इसमें हम डालेंगे काला नमक और इसके बाद जो हम लोग डेली यूज करते हैं नमक ना, उसको डाल देंगे स्वादानुसार। और डाल करके हम इसे अच्छी तरीके से देखिए मिक्स कर देंगे। तो हमारा ये प्याज का रायता देखिए फटाफट तैयार हो चुका है। और इसको हम धनिया की पत्ती से गार्निश कर देंगे। आप चाहें तो डालिए, ये तो ऑप्शनली है, आप चाहें तो डालें या तो न डालें। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा इसमें हरा धनिया की पत्ती डाल देते हैं। और ये देखिए हमारा ये रायता बनके तैयार हो चुका है। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम इसे ढक करके रख देते हैं और paratha बनाते हैं। तो देखिए हमारा डो एकदम 10 मिनट में अच्छी तरीके से सेट हो चुका है। और यहाँ पर हम देखिए हमारा ये जो स्टफिंग है वो भी ठंडा हो चुका है। तो अब हम यहाँ पर देखिए इसका लोई बना लेते हैं। तो इसको हम देखिए एक बड़े आलू जितना हमने आटा लिया है, आप जिस भी शेप में बनाना चाहते हैं, जितना बड़ा बनाना चाहते हैं उतना आप ले सकते हैं। अब इसमें हम आटा लगाएंगे। आटा लगाने के बाद अब इसको ऐसे देखिए उंगलियों की सहायता से इसका एक शेप देंगे। शेप देने के बाद जब ये हम देते हैं ना तो बड़ा हो जाता है। इसमें हम स्टफिंग को भर लेंगे। एक से दो चम्मच या तीन चम्मच आप जितना भरना चाहे भर सकते हैं, लेकिन दो से ढाई चम्मच ही भरिएगा, फट जाते हैं। आपने लोई कैसा लिया है उसके अकॉर्डिंग जो है आप स्टफिंग को भरिएगा। अगर आपकी लोई थोड़ी छोटी हो तो आप एक ही चम्मच उसमें डालिएगा। और इस तरीके से उंगलियों की सहायता से प्रेस करते हुए और ऐसे इसका मुंह बंद कर जी कर दीजिएगा। ध्यान से देखिए, इसको प्रेस कर दीजिए। प्रेस करने के बाद देखिए कितना अच्छी तरीके से भर चुका है। और इसको हम आटा लगा लेंगे। आटा लगा के ऐसे हल्के हाथों से इसको हम जो अंदर स्टफिंग है ना उसको सेट कर देंगे, जिससे कि हमारा ये फटे ना। अब इसको हम दोबारा हम आटा लगा लेते हैं। और देखिए इसके बाद हम इसको इसका जो है तैयार करेंगे। हल्के हाथों से फ्रेंड्स इसे आप बेलिएगा, कहीं से ये फटने ना पाए। तो देखिए हम इस तरीके से जितना बड़ा शेप आपको चाहिए आप उस तरीके से इसे भर करके तैयार कर लीजिए। इस तरीके से हम सारे भर लेते हैं।
गैस के फ्लेम पर हमने तवा को रख दिया, तवा गर्म हो चुका है। अब इस पर हम डालेंगे मूली के पराठे को। अब मूली के पराठे नीचे से ऐसे सिक जाए ना तो देखिए एक मिनट बाद इस तरीके से हो जाएगा और पलट देंगे। इसके बाद देखिए ये नीचे ब्राउन चित्ती सा हो चुका है। तो अब इस पर हम लगाएंगे ऑयल। आप जो भी कुकिंग ऑयल खाते हो आप उसको लगा लीजिएगा। लगाने के बाद इसे पलट दीजिए और इसके बाद बैक साइड में भी देखिए आप यहाँ पर ऑयल लगा लीजिए। और ये ध्यान में रखिएगा कि मीडियम फ्लेम होना चाहिए। तो इस तरीके से आप सारे paratha को सेक लीजिए। अब आपके जब पराठे अच्छी तरीके से देखिए ये फूले फूले बन जाते हैं, अगर फटे नहीं होते हैं तो इस तरीके से आप बनाइए और देखिए रायता के साथ इसे सर्व कीजिए और आप भी खाइए, अपने बच्चों को कोई भी खिलाइए। और आपके घर कोई गेस्ट आता है, कोई कहेगा कि वाह क्या कितना अच्छा रेसिपी है। तो फ्रेंड्स चलिए आप इस रेसिपी को बनाइए। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अभी तक मेरे चैनल के प्लेलिस्ट पर आप नहीं गए हैं तो आप वहां पर जाइए, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यमी सा रेसिपी हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो फ्रेंड वीडियो देखिएगा अंत तक, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, bye bye.